नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से saurabh selective classes में। साथियों, एक बार फिर मैं मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती संबंधित एक और अपडेट लेकर आ गया हूं, जिसमें जो सबसे बड़ी अपडेट है वो दैनिक भास्कर से यहाँ पे मैं आपके लिए लेके आया हूँ। देखिए, दैनिक भास्कर एक रियल न्यूज़ देता है, जिसमें सीधे तौर पर लिखा हुआ है कि MP में बीस हज़ार टीचर्स की भर्ती होगी, सबसे ज़्यादा वर्ग तीन में निकाले जाएंगे साढ़े सात हज़ार भर्तियाँ। उसके बारे में भी पढ़ेंगे और आगे चल के हम ये पूरी न्यूज़ के बारे में देखते हैं। और जो ये एग्ज़ाम्स होंगे वो अगले साल एग्ज़ाम्स इसके लिए जाएंगे। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ पूरे न्यूज़ के बारे में कि किस तरीके से भर्ती निकाली जाएगी, कब आएंगे इसके फॉर्म, कब आएंगे और एग्ज़ाम्स लेंगे कि पुराने अकॉर्डिंग जो पुरानी मेरिट लिस्ट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे भर्ती की जाएगी, समस्त बातों पर यहाँ पे हम बात करते हैं। तो देखते हैं कि मध्य प्रदेश स्कूल शिक्षा विभाग अभी वर्ग एक, दो और तीन में करीब उनतीस हज़ार भर्ती कर रहा है। कितने? उनतीस हज़ार टीचर्स की भर्ती कर रहा है और सबसे ज़्यादा वर्ग तीन में अठारह हज़ार टीचर्स की भर्ती की जा रही है। कितने? अठारह हज़ार टीचर्स की भर्ती की जा रही है और अब अगले दो साल में बीस हज़ार टीचर्स की नई भर्ती की जाएगी। इनमें पंद्रह हज़ार से ज़्यादा पदों के लिए वित्त विभाग से परमिशन मिली है। इसके लिए एग्ज़ाम 2023 में होगा। कब होगा? 2023 में होगा। और ये मैं बता दूं आपको, जो एग्ज़ाम्स होंगे वो आपके मई जून के अकॉर्डिंग होंगे, मई जून जुलाई के समय पे ही होंगे। और 2023 में लेंगे तो ये जो भी एग्ज़ाम्स होंगे वो अगस्त के पहले सभी कंप्लीट करा लिए जाएंगे, क्योंकि 2023 में एंड में चुनाव है तो आचार संहिता के समय कोई भी एग्ज़ाम्स नहीं लिए जाएंगे। जो आपके एग्ज़ाम्स होंगे और 2023 में वो जुलाई के समय तक कंप्लीट करा लिए जाएंगे। और सरकार ने शनिवार को प्राथमिक टीचर्स की भर्ती का सर्कुलर भी जारी कर दिया था, जो रविवार को सामने आया। और तो अगले साल प्रदेश में साढ़े सात हज़ार प्राइमरी टीचर रिटायर हो रहे हैं। इसके अलावा मिडिल और हायर से भी आठ सौ से ज़्यादा टीचर रिटायर होने के कारण ये पद खाली हो जाएंगे। तो ये जो साढ़े सात हज़ार पद है, मैं आपको बता दूं, इसमें कोई एग्जाम्स नहीं लिए जाएंगे। इसके बारे में मैंने वीडियो डाल चुका है। जो पुरानी मेरिट लिस्ट है इसकी एक अलग से मार्च में मेरिट लिस्ट निकाल दी जाएगी, मगर जो नए अठारह हज़ार पदों पर वैकेंसी लाया जा रही है उसमें आपके एग्जाम्स लिए जाएंगे और एक साल में पंद्रह हज़ार पद भरे जाएंगे, ये भी बता दिया गया है। और स्कूल शिक्षा विभाग अगले साल सीधी भर्ती से पंद्रह हजार से ज़्यादा पदों पर भर्ती करेगा। विभाग में उन्नीस हज़ार एक सौ तिरसठ पद खाली हैं। इसके लिए वित्त विभाग से अनुमति मांगी गई है। इनमें से अभी तक पंद्रह हज़ार एक सौ उनतीस पद स्वीकृति हो चुके हैं, बाकी पदों पर परमिशन का इंतजार है। और जो हज़ार दो हज़ार तेईस चौबीस में रिक्त पद और भर्ती जो होंगी उनमें अगर बात करूं तो उच्च माध्यमिक अगर बात करें तो नवीन पात्रता परीक्षा 2023 एवं चयन परीक्षा रिक्त पद आपके कितने हैं उच्च माध्यमिक के सात हज़ार चार सौ अड़सठ और भर्ती की जाएगी सत्ताईस सौ पचास पर, ठीक है। माध्यमिक की अगर बात करें तो इसमें आपके पाँच हज़ार रिक्त पद खाली हैं, जिसमें से पाँच हज़ार अंठानबे और भर्ती की जाएगी पाँच हज़ार पदों पर। माध्यमिक मतलब वर्ग दो की बात हो रही है। और प्राथमिक वर्ग तीन की रिजल्ट 2022 के आधार पर भर्ती साढ़े सात हज़ार पदों पर। जो अभी मैंने इसके पहले बता दिया, जो साढ़े सात हज़ार पदों पर भर्ती की जाएगी वो 2022 के रिजल्ट के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे वर्ग तीन की भर्ती की जाएगी। मगर यहाँ पे जो वर्ग एक वर्ग दो की वैकेंसी है सत्ताईस सौ पद और पाँच हज़ार पदों पर इनके एग्जाम्स लिए जाएंगे। इन बातों पर आपको ध्यान देना है। और सबसे ज़्यादा स्पोर्ट्स टीचर्स भी होंगे स्कूल शिक्षा विभाग और को खेल कूद और गायन वादन में मिडिल और प्राइमरी पदों पर भर्ती की परमिशन मिली है। स्पोर्ट्स टीचर की सबसे ज़्यादा भर्ती की जाना है। ये सभी पद वित्त विभाग से स्वीकृति होने के बाद प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड पीईबी को भेज दिए गए हैं। इन पर 2023 से 2025 के बीच भर्ती होगी। मगर मोस्टली ये जो भर्तियां हैं 2023 में कंप्लीट कराने की संभावना ज़्यादा है। और इसके साथ ही सहायक संचालक में एक सौ बानवे में से 140 पद के लिए पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा विज्ञापन जारी किया जा चुका है। उच्च माध्यमिक के, के सत्ताईस सौ पचास पदों पर विज्ञापन जारी है। मिडिल के नौ हज़ार चार सौ अंठानवे से पाँच हज़ार पदों के लिए विज्ञापन यहाँ पे जारी किया जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से आप इन पदों को स्वीकृति मिली है तो ये आप देख सकते हैं कि किन पदों को यहाँ पे स्वीकृति दी गई है। तो यहाँ आप देख सकते हैं शिक्षक गायन के पद हैं, माध्यमिक शिक्षक खेल कूद के पद हैं, प्राथमिक शिक्षक नृत्य है, प्राथमिक शिक्षक खेल कूद है, प्राथमिक शिक्षक गायन है, वादन है, ग्रंथपाल है और सहायक ग्रेड थ्री के हैं। और 15 अगस्त 2022 के बाद विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा, जिसमें 20,000 पदों पर भर्ती होगी और 2018 में शिक्षक पात्रता वर्ग एक और दो, दो की परीक्षा जो है रुकी हुई है। शिक्षक भर्ती के लिए अगस्त और अक्टूबर 2019 में रिजल्ट घोषित किया गया था। इसमें चालीस हज़ार टीचर्स की नियुक्ति होनी थी, लेकिन तीस हज़ार पद ही स्वीकृत किए गए। इनमें से स्कूल शिक्षा विभाग में बीस हज़ार पाँच सौ पद ही स्वीकृत किए गए और जनजाति कार्य विभाग ने करीब नौ हज़ार पदों पर भर्ती शुरू की। चार साल के बाद भी प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई। अब भी शिक्षकों के करीब बीस हज़ार पदों पर भर्ती होनी बाकी है। करीब साठ हज़ार पद खाली रह गए हैं और फरवरी 2023 तक यह नौकरी पाएंगे प्राइमरी टीचर्स। जो साढ़े सात हज़ार वैकेंसी है फरवरी और मार्च में, इनके क्या किए जाएंगे 2022 के रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पे भर्ती की जाएगी। और जनजाति कार्य विभाग के ग्यारह हज़ार पदों पर संयुक्त भर्ती यहाँ पे ला दी जाएगी। और मध्य प्रदेश प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड ने इस संबंध में स्कूल शिक्षा विभाग में आदेश जारी कर फरवरी में सभी को नियुक्त आदेश मिल जाएंगे। नियम इसका टीआरसी एमपी ऑनलाइन वेबसाइट पर इकतीस अक्टूबर 2022 को जारी कर दिए थे। तो ये बता दूं कि ये जो साढ़े सात हज़ार पद हैं वो उन मार्च और फरवरी और मार्च के समय पे आपकी नियुक्ति यहाँ पे 2022 के रिजल्ट के अकॉर्डिंग कर दी जाएगी वर्ग तीन की। और जो मध्य प्रदेश से टीईटी 2020 के योग्य कैंडिडेट स्कूल शिक्षा विभाग के तहत रिक्त प्राइमरी टीचर्स भर्ती के स्कूल शिक्षा विभाग के सात हज़ार चार सौ उनतीस एवं कार्य विभाग के ग्यारह हज़ार पदों पर संयुक्त भर्ती की जाएगी।
तो ये रहा पूरा कुछ डिटेल, जिसमें आपका मैं बता दूं कि 20,000 पदों भर्ती है, जिसमें आपके आपके 5,000 पद वर्ग 2 के, वर्ग 3 के साढ़े सात हज़ार पद, वर्ग 1 के 2750 पदों पर यहाँ पे भर्ती स्वीकृत की गई है। तो ये रहा आपका आज का अपडेट। तो ये अपडेट आपको कैसा लगा? इस तरह के अपडेट शिक्षक भर्ती से जो भी है, जैसे ही जो भी अपडेट आते हैं वो हम इस चैनल पर देंगे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप हमारे Telegram Channel से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जुड़ जाइए। हम इससे परीक्षा से संबंधित जो भी आपके डाटा है, एम सी क्यूज़ हैं, उनके पीडीएफ वहाँ पे आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। और हमारे चैनल इसमें भी जुड़ जाइए, यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हम जो भी आगामी एम सी क्यूज़ के वीडियो डालते हैं या न्यूज़ से रिलेटेड वीडियो डालते हैं वो आपको जल्दी से जल्द आप देख सकें। और हम जल्द ही आपसे इसी तरह के वीडियोज़ में नेक्स्ट मिलते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।